So what's up YouTube, this is Max Custom और मैं हूँ बहान उप्रताब So guys, कैसे हैं आप लोग So guys, आज जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं The All New Skoda Karo So guys, आज इस गाड़ी के डीटेल के बारे में बात करेंगे कि गाड़ी कैसी है बहुत ही लगजरी है guys अंदर से इसके इंटिर्स और भी जादा खास है I hope आपको जो इसकी फ्रेंट लुक्स है ये पसंदा रही होगी Guys, ये वीडियो करने क्या है मैं अपने नियरे शोरूं Skoda के और आज पूरी डीटेल बात करेंगे हम Skoda Karoq के बारे में कि कैसी गाड़ी है और हमें कितने की बढ़ेगी सबसे पहले बात बता दूँ Guys, ये CBU यूनिट गाड़ी है जिन लोगों को नहीं पता CBU यूनिट क्या होता है वीडियो के एंड में मैं पूरा एक्स्प्लेंड कर दूँ उन भाईयों को जिन नहीं नौलिज है जिन भाईयों को नौलिज है, well and good है So guys, जो आज की वीडियो होने वाली है बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाली है क्यूंकि बहुत ही ऐसे खास फीचर्ज है जो इस गाड़े में नए लोट होए स्कॉटा वालोगों कर दूप्सों So guys, इस वीडियो के साथ एंड तक जुड़ रही है और अगर आपको इस वीडियो पसन आ रही है तो वीडियो पर एक लाइक करें सेजमेंट की मलब राइवल है इसके क्रेटा, जीप, कमपस सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी खतरनाग जो है इसकी लुक्स आ रही है सो फ्रंट से अगर मैं आपको बताऊं यहाँ पर तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ गाई इसकी लाइट्स की सो यहाँ पर आपको LED लाइट्स आपको मिलेंगी प्रोजेक्टर लाम के साथ और आप elements चेक करें अंदर लाइट्स में कितने ज़्यादा क्लास लग रहे हैं बहुत ही exclusive design जो है लाइट्स को आपको देखने को मिलने वाला है नीचे आपको fog lamps जो है यहाँ पर इस side देखने को मिलने वाले है उसके बाद यहाँ पर अगर मैं front से बात करता हूँ तो आपको headlight washer जो है आपको यहाँ पर मिलेगा the all new Skoda की जो आपको chrome treatment वाली grill है गाईस यह देखिए जो premium class एकदम आपको look provide करेगी पूरे chrome treatment के साथ साथी में आपको थोड़ी सी यहाँ पर gloss black जो है finish देखने को मिलेगी और कुछ इस type का आपको बीच में center में जो है grill के texture जो है देखने को मिलेगा साथी में आपको मिलेगा यहाँ पर Skoda की badging सो जो main logo है Skoda का वो आपको बीच में जो है हुड देखने को मिलने वाल है अगर मैं इसके front bumper की यहाँ पर बात करता हूँ तो आपको white and black bumper जो है देखने को मिलेगा साथी में आपको यहाँ पर मिलेंगे sensors सो यह parking sensors जैसे हैं मैं आपको zoom करके यहाँ पर दिखाया और इसकी आप skit plates जो है क्लाइडिंग भी हम जिसको बोल सकते हैं वो चीज़ चेक करें black color की आपको यहाँ पर मिलेगी तो गयज उसके बात करता हूँ इसके engine की तो यह आपको एक ही variant में जो है available है जो की है style variant correct style यहाँ पर आपको मिलेगा इसमें 1.5 का TSI petrol engine जो की गयज मिलेगा आपको 7-speed DSG automatic gearbox के साथ जो की देता है 150 PS की power और 250 Nm का torque तो गयज काफी है एक 5-6 SUV के लिए तो अगर मैं बात करता हूँ यहाँ से तो आपको गयज यहाँ पर 17-inch के dual-tone alloys मिलेंगे diamond cut हम बोल सकते हैं काफी different design यहाँ पर देया होगा है और tire के जो profile है गयज वो है 215-55R17 तो आप check कर सकते हैं यहाँ पर आप cliding पूरी देख सकते हैं यह गाड़े की safety के लिए cliding जो है provide हुई हुई है अगर मैं ground clearance के बात करूँ गयज यहाँ पर तो 200mm का जो है इसमें ground clearance जो है गयज दे रखा है तो उसके बाद मैं बात करता हूँ गयज यहाँ पर इसके ORVM की तो गयज यह auto fold and electronic LED के साथ आपको ORVM मिलेंगे जो की auto heated भी है जैसे की आपकी गाड़ी में सर्दियों में fog जम जाती है तो यह automatic heat होके यहाँ पर fog को हटा देता है और visibility जो है clear आपकी करता है उसके बाद guys मैं करता हूँ यहाँ पर बात यहाँ पर आप chrome treatment की जो है पूरी piping होतो है देख सकते है यहाँ पर windows के पूरे side में आपको chrome treatment का बहुत अच्छे से इस्तमाल हुआ दिख जाएगा जो की appearance देता है हमें satin silver की यहाँ पर चेक कर सकते है और यहाँ पर guys आपको मिलेंगे same satin silver में ही roof rails जो है आपको देखने को मिलने वाले है उसके बाद मैं बात करता हूँ यहाँ पर door handles की काफी handy जो है door handles है अभी जैसे कि मैं आपको गाड़ी के जब अंदर बैटे हुआ तब बताऊंगा तो यहाँ पर आप इसके guys arcs देख सकते हैं गाड़ी के इसके body arcs है तो काफी different जो है इसको बना रहे है काफी different design के साथ present कर रहे है squadron ने इसको यह guys यहाँ पर आ जाता है इसका fuel tank so 55 liter का आपको guys यहाँ पर fuel tank जो है इसमें मिलने वाला है push वाला fuel tank है guys यहाँ पर आपने push किया और यह इसका fuel tank open हो गया और यहाँ से आपको press करके इसको जो है बंद कर देना है so guys उसके बाद मैं आ जाता हूँ इसकी rear look के side तो rear से और जादा बहतरीन जो है लग रही है यहाँ पर the all new skoda korak so बीच में आपको guys skoda की badging होती ही दिखेगी जो की change हो चुकी है पहले logo आता था बट अब पूरा यहाँ पर writing में skoda आ रहा है जैसे आप मेरे सामने देख सकते हैं यहाँ पर guys आपको यहाँ पर so guys आपको के रॉक की जो है badging देखने को मिल देगी बीच में आपको number plate का option जो मिल देगा उसके बाद मैं बात करता हूँ guys इसकी tail lamp की तो full ही LED tail lamp आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे with elements LED elements आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे जो LED का design है guys वो चीज़ चेक कर सकते हैं कितनी जादा भैतरी जो है इसका design यहाँ पर दे रखा है so यहाँ पर यह daytime में भी running है so मैं आपको बता जाता हूँ उसके बाद guys इसके rear की बात करते हैं तो rear से कुछ इसका bumper और sliding कुछ इस type की रहने वाले है साथ ही मैं आपको यहाँ पर मिलेंगे इसमें bumper में reflectors और उसके उपर आप sensors देख सकते हैं जैसे मैं आपको zoom करके यहाँ से दिखाता हूँ so यह कुछ sensors जो हैं आपको इसके साथ देखने को मिलेंगे मिलने वाला है और काफी बहतरीन जो है इसकी looks को बना रहा है साथ ही मैं अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे कुछ piano finish का जो है use हुआ हुए जो की इसकी looks को और ज़्यादा exclusive बना रहा है so guys अब हम बात करते हैं कुछ गाड़ी के interior की so let's go in so guys यह है squada carrock की जो है keys यहाँ पे आपको dual key का option मिलता है flip key है और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें lock, unlock and boot opening का जो option है साथ ही में आपको जो है squada का logo यहाँ पे जो देखने को मिल जाएगा और काफी light keys है guys easy to carry और काफी light है texture जो है keys का बहुती बहतरीन है यहाँ से मैंने जैसे गाड़ी को unlock किया तो मैं गाड़ी के अंदर चलता हूँ so यहाँ पे जैसे मैंने इसके doors खोले guys मैंने यहाँ पे doors खोले तो आपको यहाँ पर एक ही बहुत जादा premium look जो है देखने को मिलने वाली है यहाँ पे आप देख सकते हैं dual tone जो है आपको पूरा door panel देखने को मिलेगा आपको इस texture का कुछ gray finish में आपको यहाँ पे doors पे देखने को मिलेगा जो एक बहुती premium look जो है provide कर रहा है आपको door handles guys fully chrome में मिलेंगे और जो door handles हैं वो बहुती stylish door handles हैं यहाँ पे आपको चार पार windows को option मिलेगा windows lock option मिलेगा यहाँ पे आपको automatic or VM adapter का जो है option मिलने वाले यहाँ पर आपको गयज एक desk kit जो है provide करी गई है चोटी सी और इसको आप निकाल सकते हैं यहाँ पर डाल भी सकते हैं इसको यही पर लगा देता हूँ मैं यहाँ पर लगी होई थी साथ ही मैं आपको bottle carrier जो है यहाँ पर देखने को मिलेगा और कुछ extra space तो गयज आपको यहाँ पर उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर तो आपको door components जो देखने को मिलेंगे स्कॉडा का जो कि इसकी looks को और जादा बहतरी ने एलिगेंट बनाता है साथ ही मैं गाईज अगर मैं बात करता हूँ यहाँ तो आपको यहाँ पर क्या रोगी मिलेगी बैजिंग और यहाँ पर मैं बात करता हूँ आपको 8-way adjustable seats है साथ में यह memory seats भी है 3-way memory seats हम इनको बोलेंगे तो यहाँ पर सिरफ pilot side जो है वो adjustable है so 8-way adjustable है यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं so उसके बाद मैं बात करता हूँ गाईज यहाँ पर गाड़ी के अंदर आ गया जैसे मैं so गाड़ी को जैसे मैंने आपको यहाँ पर मैंने कर लिए गाड़ी को start और मैं बैठा हूँ इस टेम क्या रॉक के अंदर so सबसे पहले मैं बात बता दूँ यहाँ पर आपको मिलेगा push button start तो यह style variant है एक ही variant आता है यहाँ पर आपको push button start देखने को मिलेगा साथ ही मैं आपको silver finish देख रहे हैं guys यह है ambience lights so यहाँ पर आपको दिखा दता हूँ यह है guys ambience lights यहाँ पर आपको front में मिलेंगी और कुछ यहाँ पर आपको front में देखने को मिलेंगी ios android and navigation के साथ so guys काफी attractive है और काफी जो है exclusive and premium look जो है गाड़ी की बना रहा है आप ac vents के साथ जो है chrome treatment का work देख सकते हैं बहुत ही बहतरी है steering के अगर मैं बात करो तो guys यहाँ आप flat bottom steering नहीं दिया गया है बट यहाँ पर आपको इस type का कुछ steering देखने को मिलेगा with piano finish and chrome treatment बीच में आपको squada का logo मिल जाएगा अगर मैं airbags की बात करूँ तो guys यहाँ पर गाड़ी full safe है क्योंकि गाड़ी में है guys 9 airbags गाड़ी में 9 airbags है और गाड़ी full ही safe है guys उसके बाद मैं बात करता हूँ यहाँ पर इसके automatic climate control के बारे में तो यह कुछ इस type का आपको यहाँ पर center console देखने को मिलेगा DSG gearbox के साथ तो आप quality चेक करें guys एकदम premium quality है यहाँ अगर मैं बात करता हूँ तो कुछ यहाँ पर आपको electronic parking का option आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा hill assist का option आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा guys और automatic आपको climate control यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद मैं बात करता हूँ guys इसके center की तो यहाँ पर guys आप glass भी रख सकते हैं और इसमें काफी सारे features available हैं यह आपको guys ओपनेबल handrest मिलेगा so guys उसके बाद आपको यहाँ पर handrest मिलेगा यह easy to go है यहाँ पर नीचे हो जाता है यह आगे भी आजाता है अगर आपको वो चीज कवर करनी है और कुछ इस टाइप का यहाँ पर center में रहने वाला है और यह height adjust भी है guys आप यहाँ पर इसको इस तरीके से भी कर सकते हैं और यहाँ से आपने press करके आप इसको नीचे भी कर सकते हैं बहुत भी बहत्रीन फीचर लगा यह फुलीं लेडर का है नापा लेडर का जो है इसमें यूज हो हो है बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहत्रीन क्वालिटी का इसकी यह पसंद आई होगी यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ इसके M.I.D. की तो इसको बोलते हैं वर्चुल कॉक्पिट सो गैस यह देखी है आप बहुती बहतरीन है पूरा डिजिटल है और गैस वहाँ जहाँ पर ब्लिंक हो रहा है वह है इसका फ्यूल कॉप्शन वह भी डिजिटल है और यह वर्चुल कॉक्पिट इसलिए है गैस क्योंकि यहाँ पर आपको इसमें पांच लेयाउट जो है दे इच में रहता है तो मतलब पांच टाइप के आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं इस कॉक्पिट के अंदर काफी भैतरीन है और लुक्स इसकी मज़ेदार आ रही है यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ तो लाइट कॉप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा और क कुछ मैं आपके अगर इसकी गैस पैडल दिखाऊं तो यहाँ पर एक्सिलरेशन और ब्रेक का जो है पैडल कुछ इस टाइप के मिलेंगे यहाँ पर भी आपको बहुत प्रीमियुम कॉलिटी जो है देखने को मिलेगी इलेक्ट्रोनिक पारकिंग ब्रेक जैसे मैं आपको पहले बता दिया था और कुछ पियानो फिनिश आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी अगर मैं इसको पुल करूँ तो यहाँ पर आपको स्टोरे स्पेस मिलेगी 12 वोल्ड का चार्जर कुछ एक्स्ट्रा स्पेस एन USB सपोर्ट के साथ तो मैंने इसको बंद कर दिया गैस य यह बहुत ही बहतरीन फीचर जो है इसके अंदर है गलोबोक्स देखे थोड़ा सा टाइट है बट काफी है और यहाँ पर आपको गलोबोक्स में जो है लाइट भी जो देखने को मिलेगी उसके बाद गैस हम चलते हैं यहाँ पे इसके संरूफ के उपर तो गैस उसके उपर करना है तो कुछ इस टाइप से यहाँ से उपर हो जाएगा और जो गाड़ी की रूफ रहने वाली है वो रहने वाली है कुछ ब्लाक टाइप की थोड़ी डाक है इंटीर के साथ बहुत ही अलग लग रही है बहुत ही बढ़ी अलग रही है कुछ इस टाइप की आपक और यहाँ पर हर्याना में जैसे यह है 24,99,000 का एक शोरूम प्राइज. सो गैस CBU उनिट है वैसे भी थोड़े सी जो गाड़ी है एक्सपेंसिफ पड़ती है. उसके बाद हम बात करते हैं इसकी रियर लो की, so let's go back. कि अगर मैं बात करता हूं यहाँ पर तो यहाँ आपको Skoda का जो होलोग्रैम यहाँ पर देखने को मिलेगा, उसके बाद यहाँ पर SEATS की अगर मैं बात करता हूं तो GUYS ISOFICC SEATS आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी, बहुत ही ज्यादा प्रीमियम क् 스हिट की, букet fit SEATS है की bucket fit seats है जिनका thigh support और leg support बहुत ज़्यादा भैतरीन है और आपको co driver side जो है गाड़ी यहाँ पर manual देखने को मिलने वाली है seats आप चेक करें गाई बहुती premium quality की seats हैं अब हम rear में थोड़ा जैसे जाते हैं तो guys यहाँ पर मैं आ गया हूँ rear में तो rear कुछ door panel जो है गाड़ी का कुछ ऐसे रहने वाला है यहाँ पर आपको bottle carrier जो देखने को मिलेगा और यहाँ पर कुछ rear seats आपको इस type की देखने को मिलेंगी beige color की rear seats हैं जहाँ पर मैं इसमें बैठ गया तो guys rear से जो है काफी भैतरीन जो है look आ रही है आप देखिए panoramic sunroof की कितनी भैतरीन look आ रही है यहाँ पर आपको reading lamps जो है देखने को मिलेंगे rear AC vents आपको यहाँ पर दिये गए हैं कुछ storage space आपको यहाँ देखने को मिलेगा साथ ही मैं आपको मिलेगा rear 12 volt का जो है charger उसके बाद मैं बात करता हूँ guys यहाँ पर इसके armrest की आने के लिए यहाँ पर center में भी आपको headrest देखने को मिलने वाला है कुछ rear आपको accessories में rear squad के जो है cushions देखने को मिल जाएंगे so hope आपको जो है इसकी rear looks जो है guys पसंद आई होगी अब हम इसकी बात करते हैं थोड़ी boot space की so guys यहाँ से अगर मैं इसका boot खोलता हूँ तो यहाँ पर आपको boot का option देखने को मिलेंगे यह accessory का part है वैसे बट यहाँ पर आप देख सकते हैं guys आपको पीछे rear boot में light देखने को मिलेगी ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो रात को अगर आप travel कर रहे हैं family या friends के साथ 12 volt का आपको extra charger देखने को मिलेगा यहाँ पर कुछ आपको extra space जो है आप देखने को मिलेगा अगर मैंने यह खोला तो यहाँ पर आपको एक spare wheel जो है इसमें देखने को मिलेगा उसके बाद guys इसकी सबसे खास बात यह है अगर हमने इसको fold किया यहाँ से तो यहाँ पर जो है option है इसको मैंने अगर प्रेस करा तो सामने वाली seat fold हो जाएगी इधर से भी और इधर से भी सो यह सामने वाली seat जो हैं दोनों automatically fold हो चुकी है इन buttons के through सो यहाँ से आप पुल करें और उसके बाद यहाँ पर automatically seat आगे गिर जाएंगी जो की boot space अब इसका और जादा massive बना देती है जो की around पड़ेगा हमें 1710 लिटर के आसपास जो की बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत बंद सो यह थी आज की हमारी वीडियो होगी एक दो दिन में इसकी test drive वीडियो ज़रूर लेकर आऊंगा जल्दी से जल्दी आज की वीडियो होप आपको जो skoda क्या रहा है यह पसंद आई होगी अपने नेरे शोरूम जाएं skoda के और जरूर इस गाड़ी को test drive करें जो इसकी build quality है होती जादा बढ़ी है जैसे आपको पते ही होगा skoda अपनी build quality को लेकर काफी जादा जो है popular है और बात रहेगी थी इंट्रो वाली CB unit क्या होता है तो उसके बारे में मैं explain करता हूं CB unit वो गाड़ियों होती है जो बाहर से foreign country से जैसे गाड़ी जर्मन है तो जर्मन से पूरी जाए है जैसे मैंने आपको वीडियो में बताया था सो इस होता है मतलब CB unit का ओप आपको यह पसंद आई होगी कैसे अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करिए शेर करिए सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को बैंक्स कस्टम मैं फ्यूचर में ऐसे और अ सपोर्ट मेरी वीडियो को गई देने के लिए बहुत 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 थैंक यू अपना ध्यान रखिए लव यू और सी यू नेक्ट वीडियो गाइस बाई टेक केर